हाँ तो नमस्कार जी कैसे आप लोग उमिद करता हूं बहुत अच्छे होंगे और यह जो एक नया बैच हमारा आ रहा है जिसका नामे बच्छो मंजील मंजील बैच है अब इसमें क्या होने वाले आज से नहीं बहुत दिनों से आप लोग गरते गुरू जी नन हिंदी का क्य होगा हम कैसे टॉपर बन पाएंगे सर हमारा तो नन हिंदी हुआ ही नहीं है प्यारे बच्छो आप लोग जितना भी लोग है जितने भी स्टुडेंट है नन हिंदी वाले मुझे लगबग 15-20 प्रसंट पूरे बिहार में नन हिंदी पढ़ते हैं जितने भी मुसलिम भाई देख सेंदी कि कल से स्टार्ट होने वाला जब वीडियों देख रहे हैं सत्तरा तारिक से अलगरी साम के तीन बज़े यह बैच चलेगा और यह बैच प्यारे बच्छो अना दस दिनों का बैच होगा नस दिन के अंदर आपका सारा सिलिबस खतम हो जाएगा सर क्या पढ़ नहीं है सिर्फ इस बैच में आपको क्या पढ़ना है लेकिन मैं आपको एक बार व्याकरण भी परहा दोंगा एक दू दिन रिविजन करके सर यह बैच में क्या क्या होने वाला है यह बैच 17 से स्टार्ट होने वाला जितने भी नन हिंदी वाले छात्र हैं सब लोग पहले है जब मैंने आपका स्लेवर्स देखा तो मैंने लगा हिंदी कुछ नहीं वह आठ क्लास का हिंदी किताब है उसी में जितने चप्टर उसको पढ़ाना है और मैं एक ही दुने बैट करके आधा किताब पढ़ लिया बच्छों आप लोग के लिए किताब को पढ़ना है और पढ़ा देना है ठीक है आईए आपका जो वह ना उसके बाद पचास आपके क्या है पचास सब्जेक्टीव में क्या आता है सर गध्यांस आता है 20 नमर का एक बार मैं बता दूँगा कैसे बनाना है ऐसे आपने नॉर्मल गध्यांस देखाऊँगा जब मैं सब को बहुत होता है गोधुली उससे भी आसान है बहुत आसान होता है अपका उसके बाद पत्र लेखन पांच नमर का तो यह तो बहुत ईजी है नेक्षा करने वाला दिर्गुत्रेव प्रस्ट ने पांच नमर का तो 20 और 10 30 और 10 45 45 50 50 नमर यहां से सब्जेक्टीव के हैं यह ब सब्सक्राइब करना लेना अगर आप सच में पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं थोरे से महनती हैं तो मैं आपसे वादा करता हूं अच्छी है थोड़े महनती स्टूडेंट है तो आपका पंचानवे प्रतिसत अंग आ सकता है मुझ से पढ़के नन हिंदी सिर्फ मुझ से सब्सक्राइब करते हैं तो फिर भी आपका एक प्लस नमर आ सकता है क्योंकि वहां पर बुक आपके इतने इजी है मैंने जब बुक देखा बच्चों हमारा जो वो दूसरा है ना सकेंड पार जो हमारा बुक है वरनिका उससे भी आसान आपका नन हिंदी है ठीक है तो इसम सब्सक्राइब करेंगे 10 दिनों के अंदर आप लोगों को इतना मजबूत बना दे कि नन हिंदी में 90 प्लस 95 नमर आपका अराम से आजाए 90 तो प्लस आहीं सकता है ठीक है तो आप आप लोग क्या करेंगे फिर बच्चों मैंने देखो इतनी ब्यस्तता भरी क्लास में मैंने आप लोग के लिए समय निकाला सर क्या बेस्तता है बच्चों सुभा चलता है हमारा अंतीम प्रहार अंतीम प्रहार बच्चों देख लेजिए कितने घंटे का है अंतीम प्रहार लगबग दो घंटा ले लेता है उसके बच्चों साम को राम बान राम बान बच्चों दो घ तो टोटल देखो बच्चो दो चार दो छे साथ आठ आठ नो घंटे की तो मेरी क्लास ही हो गई अब मैं आपके सामने आठ नो घंटा खरा रहने वाला हूं इसके पीछे की मेहनत को समझो जितना क्लास में लगता उतना पीछे भी टाइम लगता है पांच घंटा भी लग गया तो लबक 13 से 14 घंटा इसमें लग जाता है टूटल ठीक है तो आप लोग इस वीडियो को अधी को नन हिंदी पढ़ाएंगे और आप लोग रहेंगे तो मुझे पढ़ाने में अच्छा महसूस होगा तो आप लोग बताएं यह मेरा बैच कैसा लगा आपको नाम क्या रखा है बच्चों मंजिल क्योंकि आप सभी को मुझे मंजिल तक पहुचाना है आप लोग के रिजल बच्चों एप्लिकेशन पर अपर उर्दू की वीडियो मिल जाएगी आप अभी कुछ दिनों के लिए उर्दू को भूल जाएं और सिर्फ नन हिंदी पर पूरा फोकस करें हंडेट परसन यानिकी 17 से लेकर के 27 तक में 27 तक में आपका नन हिंदी पूरा कंप्लीट हो लगा और इससे आप लोगों को क्या समझ में आया प्यारे बच्चों कि किस तरह से त्यारी करनी है क्योंकि आपका स्लेबस बहुत ज्यादा आसान है और मैं पूरा बुक पढ़ाऊंगा सर नोट्स यह तो भूली गया बच्चों नोट्स इनके पूरे नोट्स फुल नोट आपको नन हिंदी के मिलेंगे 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 बच्चों यह नोट्स आपको 20 से 30 तारिक बीच में आपको इसके पूरे नोट्स मिलेंगे तार नोट्स मिलेंग आप 17 बजे पсनुद को नहटा चूठ जाए नहिश्ट धरना नोट्स ऐस då अगर तुम्हाने संख्या कम होगी तो देखना फिर दिक्कत हो जाएगा तो आप लोग पूरी संख्या में रहेंगे नीचे कमेंट करना कितनी संख्या में आ रहे हैं कितने दोस्तों को लेकर दन्यवादी लब यू प्यारे बच्चों